हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम इंफीरियल फ्लोमीटर्स या इंफीरियल फ्लो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में जानेंगे। इससे पहले जो वीडियो थी हमारी, उस वीडियो के अंदर हम वेरिएबल एरिया flowmeter को कंप्लीट कर चुके हैं और जो हमारे डिफरेंशियल फ्लोमीटर्स थे उनको भी कंप्लीट कर चुके हैं, जिनमें ऑरिफिस, वेंचुरीमीटर, पिटॉट ट्यूब थे। उनके प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी है, आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हैं। इस इंफीरियल फ्लो मेजरिंग मेथड्स के अंदर हम फर्स्ट Electromagnetic Flowmeter या magnetic flowmeter के बारे में जानेंगे। इसे हम Electromagnetic Flowmeter भी बोलते हैं, magnetic Flowmeter भी बोलते हैं या शॉर्ट में इसे मग flowmeter भी बोलते हैं। ये एक टाइप का वॉल्यूमेट्रिक flowmeter होता है, ये जिसकी हेल्प से हम हाईली कोरोसिव और एरोसिव जो सलरी एप्लीकेशंस होती हैं उनमें हम इसकी हेल्प से वॉल्यूमेट्रिक Flow को मेज़र करते हैं या कैलकुलेट करते हैं। इसके लिए एक कंडीशन होती है कि जो फ्लूइड है या प्रोसेस फ्लूइड है वो प्रोसेस फ्लूइड कंडक्टिव होना चाहिए। कंडक्टिव कितना होना चाहिए उसकी भी एक, आ, उसकी भी मिनिमम फाइव माइक्रो सीमेंस पर सेंटीमीटर उसकी कंडक्टिविटी मिनिमम होना ही चाहिए। तो उस कंडक्टिविटी से एबव जितनी भी कंडक्टिव, उस कंडक्टिविटी से एबव लिक्विड की जो भी कंडक्टिविटी होगी उस सभी एप्लीकेशंस में हम magnetic flowmeter का यूज़ कर सकते हैं। अब इसका Working Principle देखते हैं। ये फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के प्रिंसिपल पर वर्क करता है। इस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग जब कोई कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है या मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर में रखा जाता है तो उस मैग्नेटिक फील्ड में मैग्नेटिक फ्लक्स लाइंस और उस कंडक्टर के मोशन की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर एक ईएमएफ या वोल्टेज इंड्यूस होता है। उस इंड्यूस वोल्टेज की हेल्प से ही हम क्या करते हैं, मैग्नेट जो हमारी फ्लो रेट है उसको कैलकुलेट करते हैं। अब वहाँ पर जो फैराडे का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन लॉ था वो जब कंडक्टर के लिए था तो वहाँ पर एक हम कंडक्टर या सिंपल ये बोले कि एक वायर का यूज़ कर रहे थे। वायर होता था, उसके अक्रॉस क्या होता था, हमें वोल्टेज मिलता था। यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, एक कंडक्टिव लिक्विड को लेके चल रहे हैं या कंडक्टिव फ्लूइड को लेके चल रहे हैं, जिस, जिस अब वहाँ पर यहाँ पर कोई वायर नहीं होगा, यहाँ पर कंडक्टिव जो फ्लूइड है वो खुद एक कंडक्टर या एक तरीके से हम ये बोले वायर की तरह कार्य करेगा। तो उसके अक्रॉस हमें एक वोल्टेज मिल जाता है, तो उस वोल्टेज की हेल्प से हम वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट को कैलकुलेट करते हैं। जैसा कि मैंने इसके डायग्राम में शो किया है, ये दो डायग्राम है, आप चाहो तो केवल इस वाले को ड्रॉ कर लो। हाँ, ये वाला जो है ये पाइप के डायमीटर के फ्रंट साइज़ का व्यू है। इसमें क्या है, एक पाइप है, इस पाइप के हाँ, इस पाइप को हमने एक मैग्नेटिक फील्ड में रखा है, मतलब ये एन पोल हो गया इसका, ये एस पोल हो गया, एक मैग्नेट इसके मैग्नेटिक फील्ड में हमने इस पाइप को रखा, उस मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर हमने दो इलेक्ट्रोड ली, उन इलेक्ट्रोड की हेल्प से मिली वोल्ट मीटर को कनेक्ट किया और जो भी ईएमएफ इंड्यूस हुआ है उसको मेज़र किया। ठीक, वही हम यहाँ पर कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या है, इसके अंदर क्या क्या है पहले मैं वो बता दूँ। ये पाइपलाइन है जिसके अंदर फ्लूइड फ्लो हो रहा है, उसकी फ्लो रेट का हमें मेजरमेंट करना है। ठीक, अब जो फ्लूइड फ्लो हो रहा है उसकी वेलोसिटी क्या है, वी, और जो पाइप है उसका डायामीटर है डी। ठीक, जो हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का लॉ है उसमें हम करंट कैरिंग कंडक्टर बोलते थे, तो वो कंडक्टर के लिए था, एक वायर के लिए था। इसके अंदर खुद जो फ्लूइड फ्लो होगा वो एज अ कंडक्टर वर्क करेगा, तो इसलिए हम वहाँ पर उसकी लेंथ को लेते थे, पर यहाँ पर हम उसका डाया लेंगे। ठीक, तो और ई है वो इंड्यूस ईएमएफ होगा, जो बी है वो मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी होगी। ठीक, और ये हमारी मैग्नेटिक फ्लक्स लाइंस दिख रही हुई। तो यहाँ क्या होगा, जैसे ही फ्लूइड यहाँ से एंटर करेगा वो इन मैग्नेटिक फ्लक्स लाइंस को कट करेगा, जिसके कारण क्या होगा, यहाँ पर एक इंड्यूस ईएमएफ जनरेट हो जाएगा। ठीक है, अगर हम इस पर फैराडे के जो राइट हैंड रूल है उसको अप्लाई करते हैं तो वो रूल क्या बोलता है कि हमारा जो थंब है, थंब, फोर फिंगर और मिडल फिंगर, अगर तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो, मतलब तीनों के बीच 90 डिग्री का एंगल बनना चाहिए। ये अगर ऐसे बन बताऊँ, ये 90 डिग्री का एंगल है, ठीक, और ये ऐसे में इन दोनों के बीच 90 डिग्री का एंगल है, तो जो हमारा थंब है वो क्या बताएगा, फ्लूइड की वेलोसिटी को बताएगा। जैसे मैं इसको बताता हूँ तो ये फ्लूइड की वेलोसिटी की डायरेक्शन बता रहा है। ठीक, अब ये नीचे की साइड जो है फोर फिंगर है, फोर फिंगर हमारी क्या बता रही है, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी को, तो ये मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी है ये। और जो हमारी मिडल फिंगर है, मिडल फिंगर किसको बता रही है, इंड्यूस ईएमएफ की डायरेक्शन को। ठीक, तो इस तरीके से हम इसकी Working Principle को देख सकते हैं। इसका नेक्स्ट है इसका डेरिवेशन, कि हम किस तरीके से फ्लो रेट को कैलकुलेट करेंगे, तो वो नेक्स्ट पेज पर है। ठीक है, इसमें हम फॉर्मूला ड्राइव करेंगे कि किस तरीके से फ्लो रेट को मेजर करते हैं। फ्लूइड के केस में हम अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की इक्वेशन को देखते हैं तो वो क्या है, आ, इसका हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये हमें इंड्यूस ईएमएफ ही मिल रहा है आउटपुट में, तो आउटपुट के लिए इक्वेशन होगी E equal to C B D V. यहाँ पर जो आ, अगर हम कंडक्टर के केस में बात कर रहे होते तो यहाँ डी की जगह पर एल होता, लेंथ ऑफ कंडक्टर। पर यहाँ पर हम जब फ्लूइड की बात करेंगे तब वहाँ पर हम उस पाइपलाइन का डाया देखेंगे, डायामीटर। ठीक, तो यहाँ पर सी क्या है, डायमेंशनल कांस्टेंट है, इसकी कोई यूनिट नहीं होती, आ, ये यूनिट लेस क्वांटिटी है। और वी क्या है, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी, और जिसकी यूनिट क्या होती है, वेबर पर मीटर स्क्वायर। डी है डायमीटर ऑफ कंडक्टर या pipe in metre in metre.
और वी है वेलोसिटी ऑफ कंडक्टर या fluid in metre per second. यहाँ पर हमने कंडक्टर इसलिए लिखा क्योंकि जो हमारा फ्लूइड है वो ये एज अ कंडक्टर वर्क कर रहा है। ठीक, हम यह जानते हैं Q equal to A into V होता है। ए क्या है, cross sectional area of pipe, और वी क्या है, वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड। तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट होता है वो डिस्चार्ज या वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट के इक्वल होता है। यहाँ से हम वेलोसिटी की वैल्यू निकाल लेंगे, तो ये दो, ये दोनों इंटू में है तो ये इसके डिवाइड में जाएगा, तो क्यू बाय ए हो जाएगा वेलोसिटी की वैल्यू। इसको हम यहाँ हमने इक्वेशन फर्स्ट लेट किया है, इसमें पुट कर देंगे। तो ये इक्वेशन फर्स्ट है E equal to C B D V, तो सी बी डी ये एज इट इज़ है, वी की जगह पर क्या जाएगा क्यू बाय ए। अब ए है cross sectional area of pipe, उसको हम किससे pi by four into D square की हेल्प से कैलकुलेट कर लेंगे। ये वही ए पाई आर स्क्वायर ही है, बस यहाँ पे हमने उसको डायामीटर, डायामीटर की टर्म में लिखा हुआ है। तो एक ही जगह पर हमने pi by four D square को पुट किया, यहाँ डी स्क्वायर से एक ये डी कट जाएगी, यहाँ पर क्या बचेगा हमारे पास, ये फोर इंटू में जाएगा ऊपर, यहाँ हो जाएगा C B C B four Q upon pi D. ठीक, अब इसी से हम क्या, यहाँ से हमें वैल्यू किसकी फाइंड करना है, वॉल्यूमेट्रिक फ्लो की या डिस्चार्ज की, क्यू की। तो इसमें हम क्यू की टर्म में वैल्यू को निकालेंगे, तो ये दोनों, ये इसके डिवाइड में है क्यू के साथ, तो उधर किस में जाएगा, मल्टीप्लाई में, तो ये हो जाएगा फोर पाई डी ई, और ये क्यू के साथ किस में है, मल्टीप्लाई में, तो ये किस में चला जाएगा, डिवाइड में, फोर सी बी या बी सी, और इसकी यूनिट क्या होगी, मीटर क्यूब पर सेकेंड। अब इस जो हमारा यहाँ पर एरिया है वो भी फिक्स होगा, पाई की वैल्यू भी फिक्स है, डायमीटर है वो भी फिक्स है, और जो हमारा आ, क्या बोलते हैं बी और सी की वैल्यू है वो भी फिक्स है, यहाँ पर फोर है वो भी कांस्टेंट है, तो ये सभी यहाँ पर कांस्टेंट है ई को छोड़कर। तो हम इस पूरे कांस्टेंट को के लेट कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैंने इस पूरे कांस्टेंट को के मान लिया। ठीक, अब अगर इस कांस्टेंट को हटाऊंगा मैं तो प्रोपोर्शनलिटी का साइन आएगा, तो इसका मतलब क्या है, Q है जो या वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट है वो इंड्यूस ईएमएफ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और यही क्या बता रहा है, जब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है मतलब वो इन दोनों का रिलेशन क्या है, लीनियर रिलेशन है। ठीक, तो इस तरीके से हम वॉल्यूम फ्लो रेट को कैलकुलेट करते हैं magnetic flowmeter के अंदर। इसका कंस्ट्रक्शन और इसकी वर्किंग है जो मैंने एक्सप्लेन किया है, आप उसके अकॉर्डिंग भी लिख सकते हो, या मैं अभी इसमें से जो दिखा रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग लिख सकते हो, या अभी आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो या वीडियो पॉज करके लिख सकते हो, या मैंने जो एक्सप्लेन किया उसके अकॉर्डिंग लिख सकते हो। मैं ये डायरेक्ट यहाँ के इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बता रहा हूँ। It can handle slurries and greasy materials. इसको जो स्लरी एप्लीकेशंस होंगी उन एप्लीकेशंस में या ग्रीसी एप्लीकेशंस हैं उनमें हम इसका यूज़ कर सकते हैं। ये भी क्या है, कंडक्टिव मटेरियल, कंडक्टिव फ्लूइड होता है।
It can be use in corrosive fluid, ये भी कोरोसिव फ्लूइड में भी हम इनका यूज़ कर सकते हैं। हम हर एक एप्लीकेशंस में इसका यूज़ कर सकते हैं। बस इसके लिए लिमिटेशन क्या है कि उसका जो लिक्विड है या फ्लो है या फ्लूइड है वो, वो कंडक्टिव होना चाहिए और उसकी कंडक्टिविटी मिनिमम 5 माइक्रो सीमेंस पर सेंटीमीटर होना चाहिए। ये मिनिमम इतना होना चाहिए उसमें। It has very low pressure drop और लॉस, इसमें बहुत कम प्रेशर लॉसेस होती है और बहुत कम प्रेशर ड्रॉप होते हैं, क्योंकि इसमें हम फ्लो की जो लाइन है उस लाइन के साथ कोई भी रेस्ट्रिक्शन एलिमेंट या कुछ भी ऐसा नहीं कर रहे हैं। हम केवल उसमें उसके चारों ओर एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर रहे हैं, जिस मै-, जिस मैग्नेटिक फील्ड के कारण जब उसमें से फ्लूइड पास होगा तो वो उस मैग्नेटिक फील्ड की जो फ्लक्स लाइन्स हैं उनको कट करेगा और उस कट करने के कारण उस जो बॉडी है उस बॉडी पर लगी डायो, सॉरी इलेक्ट्रोड है, इलेक्ट्रोड की हेल्प से हमें ईएमएफ मिल जाता है। तो वो फ्लो रेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो कोई हमने इसमें रेस्ट्रिक्शन एलिमेंट नहीं लगाया है, तो इसलिए इसमें बहुत कम प्रेशर ड्रॉप या ना के बराबर प्रेशर ड्रॉप मिलता है। Measurement are unaffected by viscosity, density, temperature and pressure. Pressure, density, viscosity, इन सबसे मेजरमेंट अफेक्टेड नहीं होता। इसके डिसएडवांटेज क्या है? It is relative expensive. ये अदर जो हमारे मेथड्स हैं उनकी कंपैरिजन में एक्सपेंसिव है। It works only with fluids with are electrical conductive. Electrically conductive होना चाहिए वो फ्लूइड जिसके हमें फ्लो रेट मेजरमेंट करना हो, कितना होना चाहिए वो उसकी लिमिटेशन ये मैंने लिखी है। It must be explosion proof when installed in hazardous electrical area. क्या इलेक्ट्रिक जो हजार्डस इलेक्ट्रिकल एरियाज होते हैं उन एरियाज में हम इनका यूज़ करने के लिए इन्हें हमें एक्सप्लोजन प्रूफ बनाना पड़ता है। वहाँ पर इसके लिए क्या करेंगे, इसकी कवरिंग करेंगे या कंड्यूट टाइप का हम वहाँ पर बनाएंगे जो कि नॉन एक्सप्लोजिव प्रूफ या नॉन स्पार्किंग मटेरियल का बना हुआ होगा। ठीक है, इसके लिए जो नोट है, electromagnetic flowmeter required measured liquid must be have a minimum conductivity of 5 microsiemens per centimetre. तो ये मैंने इसकी लिमिटेशन पहले ही बताई थी। इससे रिलेटेड कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसके प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी है, आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हैं। Thanks for watching.